जोहर और वेल्कम तो माई यूटूब चैनल फ्रेंस में मैं आप सभी का स्वाहत करता हूँ ठीक है फन्विट फॉर्मिटिंग का या पार्ट 6 है आज मैं से बात करेंगे टेक्स साइजस इन फॉन्ट ग्रूप इस सब्सक्राइब कर दें और ब्ल चैनल को सब्सक्राइब कर दें बैल이고 क्रिक करदे । इसे व्याहत का साइज मैं सिर्फ करते जुक्षा में तैकर आप साइज हम पॉarts इक प्रूइंच में ठीक है word में जो font size जो आप declare कर सकते हो वो कर सकते हो एक point से लेकर के 1638 points तक ठीक है और point size smaller than 6 ठीक है उसको read करना किसी human के लिए ठीक है बहुत मुश्किल होगा ठीक है और जो भी कोई letter है वो ज्यादा ते ज्यादा maximum 72 points large हो सकता है इसके रावब आप क्या कर सकते हो आप specific value भी type कर सकते हो ठीक है टेक्स बॉक्स में तो आपको 11.5 टेक्स करना है तो आप क्या करोगे 11.5 इंटर कर दोगे 12.5 13.5 something like that okay friends और जो shortcut की है जो आमें ध्यान रखना है ठीक है इससे काम क्या होगा बहुत आसान हो जाएगा suppose आप data को increment करना है तो आपने test को increase करना चाहते हो ठीक है तो उतका shortcut क्या है to increase the font size control plus shift plus getter sign ठीक है to decrease the font size control plus shift plus rest 10 ठीक है to increase small increment small increment का मतब जैसे एक के बाद 2, 2 के बाद 3, 3 के बाद 4 आप उसको ऐसे increment करना चाहते हो तो आप control plus ठीक है यह middle bracket closing and decrease का होगा control plus middle bracket opening ठीक है to remove the formatting जो भी अपले अपने जो भी text आपने format किया ठीक है आप उस text को उसे reset करना चाहते हो ठीक है आप उसे इसमें formatting को remove करना चाहते हो तो इसका क्या होगा to reset the setter text to the default formatting control plus space bar ठीक है और अगर पूरे भी text में से पूरे paragraph में से ठीक है इसमें formatting उसको remove करना चाहते हो ठीक है तो उसके shortcut किया है control plus shift plus end ओके फ्रेंस so let's do the practical friends so friends यह paragraph है ठीक है suppose इस paragraph के size है ठीक है default size जो होता है ms word में वो होता है 11 और default font होता हुए calibrary body ठीक है आप तो क्या करना है आपको क्या करना है इस text पो select करना है ठीक है आप यहां से जो भी font size चाहिए वो आप select कर सकते हो उसके according change हो जाए ठीक है और यहां से जो भी font size है उसके according आपका text जो है री size हो जाएगा ओके फ्रेंस बहुत तो यह दूसरा क्या है यह जो command है यह जो greater than जो आपको यह दिख रहा है यह size increase from size shift plus control shift plus greater control shift plus greater ट्रैप करोगे तो size क्या होगा increase हो जाएगा less than size करोगे तो decrease हो जाएगा ओके यह decrease का है यह increase का है इसके दाव आप क्या कर सकते हो आप color को change कर सकते हो ठेके color change कर दिया आपने आप किसी पार्ट को share करना चाहते हो आप शेर कर सकते हो ओके आप स्टारिंग करना चाहते हो तो आप स्टारिंग भी अप्लाई कर सकते हो के दावा आप इसे सेंटेंस कर समय सपोस यह जो वर्ड है यह जो एलिमेंट है आप इसको सेंटेंस कर समय करना चाहते हो इसको चेंज करना चाहते हैं तो 11.5 करना चाहते हूं इंटर करोगे size 11.5 हो जाएगा ठेक है आप specifically भी इंटर कर सकते हो size को mention कर सकते हो okay font size control shift plus P ठेक है shortcut की है 11.5 और रेट टेस्ट पो शेक करो यहाँ पर जाओ okay 11.5 और प्रेस्ट इंटर टेक्साइज बीचेंज जाएगा अजैसे आप mouse over करोगे आपका shortcut की भी आप लेक्षा जाएगा font size control plus shift plus P ठेक है जब आप manually enter कर दो okay जब आप इसका use करते हो तो जो increase होता है वो इसके according होता है ठेक है 16 किया तो 16 पर टेटर को set करना पड़ेगा आपको okay increase 14 18 16 और राइट इसके according चलेगा okay तो next आपके क्या आता है control plus control plus middle closing bracket closing bracket तो इसके क्या होगा एक-एक step बढ़ेगा ठीक है 14 है ठीक है ठीक है ठीक है मैं करसर इसको follow यह 14 है 14 पर जब क्रिक होगा तो 15 क्रिक होगा ठीक है 14 15 16 17 18 यह कि shortcut की से हो रहा है वो shortcut की है यह control plus middle bracket closing ठीक है अब आपको remove करना है इसमें सब फॉर्मेटिंग तो आपको क्या करना है control plus space bar तो नॉर्मल जो पहर नॉर्मल था जो बाइडिफॉर्स रटता हो बाइडिफॉर्स सट हो जाएग okay friends तो आपको फ्रेंट कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा आपको आपको बाइड करना है आप यह बाइड करोगे तो आपको और पेच्छे समझ में आएगा तो फ्रेंट से गुड़नोड के साथ वीडियो को यह पर खतम करते हैं तो फ्रेंट अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंज थैंक्यू वेरी मच्छ